हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
नमस्कार। jyotish gyan में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज हम बात करेंगे फिटकरी के बारे में। फिटकरी में यूँ तो बहुत से अनेकों औषधीय गुण होते हैं। आयुर्वेदिक मान्यता के अनुसार से भी फिटकरी बहुत लाभप्रद मानी जाती है। फिटकरी का फूला, फिटकरी को फुला करके थोड़ा गर्म कर करके नाना भांति के कार्यों में फिटकरी का फूला यूज़ किया जाता है। आयुर्वेद शास्त्र के हिसाब से एक औषधीय होने के नाते नाते फिटकरी के और भी बहुत से कार्य होते हैं। आयुर्वेदिक औषधि तो ये है ही, एंटीसेप्टिक के रूप में भी ये कार्य करती है। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है आपके घर के vastu के बारे में भी ये कार्य करती है, नज़र दोष को दूर करने का भी कार्य करती है, प्रेम स्थिति को उत्पन्न करने का भी ये कार्य करती है। घर के अंदर जब नकारात्मक स्थिति व्याप्त हो जाए उस स्थिति को भी दूर करने का फिटकरी कार्य करती है। जी हाँ, इसके बहुत सारे गुण हैं, जितने कहें उतने कम। हमने अपने बहुत सारे अंक में vastu दोष के नाना भांति के उपाय बताए हैं। पति पत्नी के मध्य एक प्रेम की स्थिति बने, ऐसे बहुत सारे हमने समय समय पर वीडियो दिए हैं और हमने उपाय उसमें बताए हैं। हमारा इस मंच से यही ध्येय होता है कि छोटी-छोटी चीज़ों से, छोटी-छोटी बातों से कहीं ना कहीं आपके जीवन में कोई बदलाव आए। अच्छी चीज़ बतला देनी चाहिए, कभी छिपा करके नहीं रखनी चाहिए। आइए अब मैं आपको फिटकरी के बारे में बता देता हूँ। आध्यात्मिक दृष्टि से भी देखा जाए तो फिटकरी के माध्यम से हम अपने बहुत सारे ऐसे कार्यों को परिपूर्ण कर सकते हैं जो अधूरे रह जाते हैं।
हम किसी भी प्रकार से अपने घर को बना लें, लेकिन कहीं ना कहीं vastu दोष घर के अंदर रह ही जाता। यदि आपके घर में आपको लगता है vastu दोष है या कहीं ना कहीं vastu दोष की चूक हो ही जाती है, जिस स्थान पर, जिस कॉर्नर में, जिस रूम में vastu दोष की स्थिति ज़्यादा हो तो वहाँ त्रिकोण की स्थिति में फिटकरी, यानी कि फिटकरी का एक बड़ा सा ढेला ले लें और उसको इस हिसाब से हम उसको त्रिकोणात्मक स्थिति में बना करके किसी कांच की तस्तरी में और उसके ऊपर हम स्वास्तिक बना करके अपने उस स्थान पर रखें, उस घर में रखें। काफ़ी अच्छी इससे हमारे घर में शुभता आती है, काफ़ी अच्छी वाइब्रेशन आती है, पॉजिटिव वाइब्रेशनों का वास होने लगता है। और जिस स्थान में घर का कोई कोना कटा हुआ हो, दबा हुआ हो, एक रूम में पांच कॉर्नर हो, ऐसी कहीं भी आपके घर में कोई स्थिति बनती हो या किसी भी प्रकार से किसी ने कहा हो कि आपके इस रूम में इस स्थान पर vastu दोष ज़्यादा है, तो वहाँ त्रिकोण की स्थिति का फिटकरी का ढेला लेकर के कांच की प्लेट में रखें और उस पर स्वस्तिक बना करके वहाँ लाल रंग से स्वस्तिक बनाएं और उसको उस स्थान पर स्थित कर दें। इससे धीरे धीरे देख लेना वो चीज़ वहाँ का जो एक नकारात्मक स्थिति है वो सकारात्मक स्थिति में तब्दील होने लगती है। जिस घर में बच्चे बहुत डरते हों, अक्सर बच्चे चौंक करके उठ जाते हों या बड़े भी व्यक्ति बहुत ज़्यादा डरते हों, तो आप एक चीज़ और करिएगा, फिटकरी का ऐसा ही एक ढेला ले लें, डला ले लें, ढेले से मतलब हमारा डले से है, फिटकरी का ऐसा डला लें या फिटकरी का एक ऐसा टुकड़ा ले लें और उसके ऊपर आप किसी भी तरीके से क्लिम बीज लिख दें। क्लिम यानी कि आधा क ले, ले पे बड़ी मात्रा और बिंदी, क्लिम बीज लिख करके उस रूम में रखना, कांच के ही किसी जार में या मर्तबान में या कांच की किसी प्लेट में, तश्तरी में ही उसको रखना है। तो जहां आप सोते हैं अपने सिरहाने के ऊपर कहीं कोई ऐसी अलमीरा हो या ऐसा कोई रैक बना ले, वहां उसको रखिएगा। इससे उस रूम में सोने वाले बच्चे अक्सर नहीं डरेंगे, चौंकेंगे नहीं, कहीं ना कहीं उन्हें विशेष प्रकार का लाभ मिलेगा। पति पत्नी में भी आपस में बहुत ज़्यादा मन मुटाव रहता हो तो उस स्थिति में भी आप ऐसा ही फिटकरी के एक ढेले को लें, लेकिन उसको हम त्रिकोणात्मक स्थिति में ना बनाएं, उसे हम चांद की आकृति दें, गोल आकृति। फिटकरी को हम घिस घिसें तो वो घिस जाती है, थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है। उसे हम गोलाई में ले लें और गोलाई में घिस करके किसी कांच के मर्तबान में हम अपने बेडरूम में रखें। इससे पति पत्नी के मध्य प्रेम की स्थिति भी उत्पन्न होती है।
रासायनिक आधार फिटकरी के नाना भांति के हैं। आइए रासायनिक आधार पर भी, वैज्ञानिक आधार पर भी हम अपनी एक नज़र फिटकरी के ऊपर डाल लेते हैं, फिर बाकी बात की बातें फिर करेंगे। रासायनिक आधार की भी हम बात कर लेते हैं। फिटकरी का रासायनिक आधार भी हम आपको बता देते हैं किस प्रकार से है, और और भी बहुत सारी फिटकरी की विशेषताएं हैं, उसकी चर्चा भी हम इसी अंक में आपसे करने वाले हैं। आइए जानते हैं फिटकरी का रासायनिक आधार भी। फिटकरी पोटेशियम सल्फेट तथा एल्यूमिनियम सल्फेट का एक दोहरा लवण है। इसमें 24 अणु रवे का जल होता है। इसका रासायनिक सूत्र इस प्रकार से है, K two S O four A L two S O four three twenty four H two O. फिटकरी एक उत्तम श्रेणी की एंटीसेप्टिक भी है। फिटकरी में तमाम औषधीय गुण विद्यमान होते हैं। तो मेरे दर्शकों, फिटकरी वास्तव में एक बहुत बढ़िया चीज़ होती है और व्यक्ति को करीब करीब अपने हर रूम में 50 से 100 ग्राम फिटकरी का एक टुकड़ा अपने हर रूम में रखना चाहिए। और यदि जिन्होंने घर में, भाई कुछ घर लोगों के बड़े होते हैं, कुछ छोटे होते हैं, कुछ लोग एक ही रूम के घर में रहते हैं, तो आप जैसे भी रूम में रहते हैं, जैसे भी घर में रहते हैं, मिनिमम 50 से 100 ग्राम का टुकड़ा फिटकरी का अपने घर में ज़रूर रखें। यदि आपने घर में ड्राइंग रूम बनाया हुआ है तो वहाँ पर भी फिटकरी का 50-100 ग्राम का एक टुकड़ा ज़रूर रखें। वहाँ आने जाने वाले आपके गेस्ट और आपके मध्य मध्यस्थता अच्छी बढ़ेगी, आपके बीच में प्रेम बढ़ेगा। दो पार्टनर यदि किसी काम को करते हों तो दोनों पार्टनर यदि एक ही ऑफिस में बैठते हों तो ऑफिस में भी फिटकरी रखी जाए, इससे भी प्रेम उत्पन्न होता है और पार्टनरशिप में मधुरता आती है। दक्षिण में, दक्षिण भारत में फिटकरी का बहुत चलन है, नाना भांति के इसके प्रयोग भी हैं। और एक चीज़ आपको और बताएं, जिस घर में हमेशा हमें ये लगता हो नज़र टोक आदि ऐसा हमें बार बार लगता है, या किसी व्यक्ति के विशेष आने से बार बार हमें नज़र लगती है, घर में नज़र लगती है, या कुछ भी आपको कुछ किसी के आने से कई बार अशुभता महसूस होती हो, या आपके मन में ऐसा रहता हो कि मेरे घर में बार बार ऐसी अशुभता आती है, कोई निगेटिव वाइब्रेशन मेरे घर में आती है, ऊपरी बाधाएं मेरे घर में तंग करती हैं, तो एक काले कपड़े में फिटकरी का टुकड़ा तकरीबन 50 ग्राम के आसपास, वही 50 ग्राम के आसपास टुकड़ा ले लें और ऊपर से काले ही कपड़े से उसको सिल दें या ऐसे पोटली सी बना करके मुख्य दरवाजे की दहलीज पर ऊपर की तरफ राइट साइड में उसको लगा देना चाहिए। दिन ध्यान रखें, दिन या तो रविवार का हो या दिन मंगलवार का हो या दिन शनिवार का हो। इन तीन दिनों में से शुक्ल कृष्ण की कोई बात नहीं है, चाहे कृष्ण पक्ष हो चाहे शुक्ल पक्ष हो, हमें ऐसी व्यवस्था कर देनी चाहिए। और ख़ास तौर से जो पुरुष वर्ग हैं, भाई शेविंग में बहुत लोग आज भी फिटकरी को यूज़ करते हैं, क्योंकि एंटीसेप्टिक एक बहुत बढ़िया इसका पर्याय मिल जाता है। कहीं भी कैसा भी कट लग जाए वहाँ पर भी ये काम आ जाती है। कई बार बच्चे खेलते खेलते शरारत कर लेते हैं, है ना, तो कई बार कहीं से छोटा मोटा कट लग जाता है, उस हिसाब से भी देखा जाए तो फिटकरी बहुत अच्छा होती है। बहते हुए ब्लड को रोकने का कार्य भी फिटकरी बहुत अच्छा करती है। कई बार मुंह में छाले हो जाते हैं, है ना, मुंह के अंदर छोटे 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 छाले हो जाते हैं, मुंह में बहुत सारे कट लग जाते हैं, तो फिटकरी का कुल्ला करना, यानी कि फिटकरी के फूले को हल्का सा, थोड़ा सा, बहुत कम मात्रा में, मैं भी मान के चलें कम से कम एक ग्राम या दो ग्राम के आसपास उसे हल्का सा गुनगुने से पानी में मिक्स कर लें और उसके कुल्ले करने से भी विशेष प्रकार का लाभ मिलता है। हालांकि आयुर्वेदिक दृष्टि में मैं ज़्यादा नहीं जाऊंगा क्योंकि मैं कोई वैद्य या डॉक्टर नहीं हूँ। अगर आयुर्वेदिक दृष्टि में आपको इसका कोई कार्य करना है तो वो आप किसी वैद्य के या किसी डॉक्टर के परामर्श में करें। लेकिन जहाँ तक इसके आध्यात्मिक गुण हैं या कहीं ना कहीं नज़र टोक के लिए है, तो वहाँ जो हमने आपको बताया आप बेधड़क करें, इससे आपको लाभ ज़रूर मिलेगा। एक चीज़ आपको और बताएं, छोटे बच्चों को अक्सर नज़र लग जाती है, हमने देखा है, तो क्या करें, रत्ती भर राई ले लें और फिटकरी ले लें और थोड़ा सा नमक ले लें, बच्चे के ऊपर से उसार करके जलती हुई अग्नि में डाल दें, एकदम नज़र उतरती है। बड़े को भी ऐसा हो जाए तो ऐसा कर सकते हैं, जल्द नज़र उतरती है। और एक चीज़ आपको और हम बड़ी इम्पोर्टेंट इसके लिए बता देते हैं, जिन बच्चों का मन पढ़ाई में ना लगता हो, अक्सर शैतानी करते हों, भागा दौड़ी करते हों, बात ना मानते हों, जिद्दी बच्चे हों, ऐसे बच्चों के रूम में उनकी टेबल पर या उनके आसपास जहाँ भी आपको स्थान ऐसा नज़र आए तो वहाँ पर आपको एम बीज लिखना है। फिटकरी का डला बना लें, गोल वाला, चांद आकृति का, त्रिकोणात्मक नहीं लेना है, यहाँ पर गोल वाला लेना है और उस पर एम बीज लिखें, ए एनक बिंदी लगा दें। एम बीज जो जो होता है ये माँ सरस्वती को डिक्टेट करता है, विद्वनता, विद्या, पढ़ाई को डिक्टेट करता है। हिरिम बीज सम्मोहन का कार्य करता है, क्लीम बीज वीरता का कार्य करता है। इसलिए हमने कहा जो जो व्यक्ति डर जाते हों, चौंकते हों अकेले में, जिन पुरुषों को, महिलाओं को घबराहट हो जाती हो, तो वो क्लिम बीज लिख करके अपने शयन कक्ष में फिटकरी का ढेला रखें, अच्छा लाभ मिलेगा। तो जो बच्चे पढ़ाई से जी चुराते हों, एम बीज लिख करके फिटकरी रखें, थोड़ा थोड़ा लाभ ज़रूर मिलेगा। लेकिन एक चीज़ बताएं, ऐसा मन में ना सोच लें कि केवल हम ऐसा कर लें तो ज़िंदगी बदल जाएगी। ये छोटी छोटी बातें हैं, बूंद बूंद से सागर भरता है ना, बूंद बूंद से घड़ा भरता है। तो आप थोड़ा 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 कुछ ना कुछ अच्छे के लिए करते जाइएगा, कुछ ना कुछ अच्छा परिणाम उसका आपको मिलता चला जाएगा। तो दर्शकों, ये थे कुछ फिटकरी के कुछ सुगम से उपाय और सुगम से लाभ। आप करें, आपको लाभ मिलेगा। और ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो फिटकरी के बारे में बहुत लोगों को ये कहना है हमारे ऊपर ब्लैक मैजिक कर दिया जाता है, विशेष प्रकार का कोई ऐसा प्रहार, मूठ प्रहार कर दिया जाता है, तो वहाँ पर भी फिटकरी के ऐसे अद्भुत बहुत सारे कार्य होते हैं जो फिटकरी वहाँ पर विशेष प्रकार का कार्य करती है। लेकिन कार्यक्रम बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए इस विशेषांक के लिए मैं चाहूँगा बस इतना ही। दर्शकों, यदि आपने हमें अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और हमारी ऐसी बहुत सारी पुरानी वीडियोज़ हैं, कपूर जलाने के क्या लाभ होते हैं, भोजपत्र के क्या लाभ होते हैं, दक्षिणावर्ती शंख के क्या लाभ होते हैं, घोड़े की नाल पहने ना पहने, बहुत सारी चीज़ें आप हमारी गैलरी में पुराने वीडियोस हमारे ज़रूर सुने और देखें, आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी। और हाँ, हर महीने का राशिफल और राशिफल के साथ साथ उसके उपाय आपको हमने सितंबर महीने से बताना प्रारंभ पुनः कर दिया है। आप वो चीज़ भी अपनी अपनी राशि के हिसाब से ज़रूर सुनें और ज़रूर देखें। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। नमस्कार।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक।
जी, मेरा नाम रवि कुमार सिंह है। मैं छत्तीसगढ़ रायपुर से हूँ। मैं गुरु दीक्षा भी लिया हूँ। इनके बताए मार्ग पर चलने की प्रयास तो पहले से भी कर रहा हूँ और आगे भी करता रहूँगा। और मेरा लोगों से यही कहना है कि इनके बताए मार्ग पर चलें। ऐसा इसलिए कि सच के मार्ग पर चलने वाले बहुत कम लोग मिलते हैं। ये सिर्फ कहते हैं भगवान से जुड़ो और साधना करो, और भगवान से बड़ी शक्ति तो कोई नहीं है। गुरु, गुरु के बाद भगवान, गुरु, माता पिता और भगवान, ये तीन चीज़ को अगर हम लोग अपना लें अपने जीवन में तो फिर नहीं लगता है कि हमें किसी की ज़रूरत पड़े। हमारे लिए तो बस अब जो भी हैं सो गुरु जी ही हैं।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।